ऑलराइट, तो यहाँ पे मेरे पास POCO X6 Pro जिसको पिछले काफी दिनों से as a daily driver use करा है, मतलब रगड़ के इसके अंदर गेमिंग कर दी है, रगड़ के इसके फोटोग्राफी के कैमरा सैंपल्स वगैरह आपके लिए निकाले हैं, रगड़ के बैटरी बैकअप भी निकाल दिया है कि किस तरीके का मिलता है। साथ ही साथ मैंने सोचा है चलो इसी फुल रिव्यू के अंदर आपको POCO F5 के साथ थोड़ा कंपैरिजन भी करके दिखा दिया जाए, स्पेसिफिकली परफॉर्मेंस के मामले में कि किस तरीके का POCO F5 के साथ अगर आप POCO X6 Pro को पूछो तो किस तरीके का निकल के आता है, चाहे गेमिंग हो चाहे डे टू डे यूजेस हो। और POCO F5 के अंदर इस बार यार हाइपर ओएस की ऑफिशियल अपडेट रोल आउट भी हो चुकी है, जिसके साथ out of the box POCO X6 Pro निकल के आता है। तो ओवरऑल किस तरीके का रहता है वीडियो को एंड तक जरूर से देखना, पूरी चीज ए टू जेड इसके अंदर क्लियर आपको कर दूंगा। तो थोड़ी सी लंबी यहाँ पे जरूर से हो सकती है, लेकिन सारी चीज जो कि आपके बाइंग डिसीजन में आपके लिए हेल्प कर सकता है इस वीडियो के अंदर मेरे हिसाब से आपको इसके अंदर मिल जाएगा। देखो सबसे पहले यार बिल्ड और डिजाइन की बात कर लेते हैं। विदाउट एनी डाउट मैं कहूंगा POCO X6 Pro का सबसे बेस्ट वेरिएंट मुझे ये लेदर बैक वाला लगा है, क्योंकि इनका एक और जो ब्लैक थोड़ा सा ग्रेइश वाला आता है उसके अंदर जो फिंगरप्रिंट्स मचेस है काफी ईजिली विजिबल होते हैं, वो चीज़ यार बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है, बहुत जल्दी बैक से वो गंदा दिखने लगता है। जहाँ पे ये जो लेदर बैक वाला है खास करके येलो कलर में गंदा आपको जल्दी नहीं होगा, दिखने में भी अच्छा लगता है। इवन ऊपर कैमरा मॉडल के पास में देखोगे हल्का सा पैटर्न बना हुआ है, वो भी बहुत ही ज्यादा बेहतरीन लगता है। अब देखो on paper weight around 190 plus gram का आपको मिलता है, लेकिन रियलिटी में बताऊंगा तो इन हैंड फील जो वेट बैलेंस यहाँ पे इन्होंने करा है बहुत ही बेहतरीन करा है। मतलब बिल्कुल भी यार ये हैवियर साइड में आपको फील नहीं देगा, आप इसको वन हैंड यूज कर सकते हो। इस तरीके का आपको इसका बिल्ड और डिजाइन यहाँ पे मिल जाता है। मिडिल फ्रेम देखो प्लास्टिक का है, फ्लैट एजेस वाला आपको मिलता है, बैक से भी अच्छा आपको यहाँ पे लगता है, मिडल फ्रेम के साथ भी यार अच्छा यहाँ पे वो कॉम्बिनेशन करा है। मतलब लेंथ या वृत्त भी देखोगे तो दोनों अच्छी यहाँ पे रहती है। वेट बैलेंस या डिजाइन लुक वाइज ये येलो वाला एकदम किलर लगता है। खास करके इसके साथ जो कवर ये लोग देते हैं वो भी एक अच्छी क्वालिटी का है। मतलब 2023 या 24 आ चुका है तो उसके स्टैंडर्ड्स के हिसाब से यार सभी को वही कवर देना चाहिए, तो बहुत ज़्यादा ही अच्छा रहेगा। तो ओवरऑल उधर मुझे बहुत सही लगा है। लेकिन एक चीज़ देखो POCO F5 के साथ अगर कंपैरिजन में बताऊं तो इसके अंदर हेडफोन जैक था, वो चीज़ यहाँ पे अब आप रिमूव हो चुकी है, हेडफोन जैक इसके अंदर नहीं मिलेगा। एंड आप POCO F5 हल्का भी है थोड़ा सा POCO X6 Pro के कंपैरिजन में, लेकिन थोड़ा सा लंबाई में ये ज़्यादा है, जहाँ पे ये वाला ना एकदम परफेक्ट शेप में है, मैं ऐसा कहूंगा। देखो अब इसके अंदर डुअल स्पीकर भी मिलता है, डॉल्बी एटमॉस के साथ मिलेगा, लाउड हो जाता है अच्छे से आपको यहाँ पे यार जो साउंड क्वालिटी है निकल के आती है। डॉल्बी एटमॉस की ट्यूनिंग यहाँ पे अच्छी करके रखी गई है, डेडिकेटेड स्पीकर है तो क्वालिटी वाइज भी बहुत ही सही यहाँ पे आपको मिलता है। अब देखो जो नॉर्मल हैप्टिक्स वगैरह है वो भी इसके अंदर आपको अच्छे मिल जाते हैं। वाइब्रेशन मोटर का जो फीडबैक है वो भी इसके अंदर बहुत ही सही से निकल के आता है। I know आप लोग जानना चाहते हो परफॉर्मेंस कैसी है, खास करके POCO F5 के साथ, तो चलो इसी की ही बात कर लेते हैं। सबसे पहले देखो आपको यहाँ पे रीड एंड राइट स्टोरेज देखो कितनी फास्टर मिल जाती है अगर आप F5 से यहाँ पे कंपेयर करोगे।
ऑन पेपर स्कोर देखो, बहुत ज्यादा ह्यूज वाला डिफरेंस नहीं है, लेकिन ऑफकोर्स X6 Pro थोड़ा बेटर स्कोर करता हुआ आपको वहां पे मिलेगा, जितने भी मैंने ऑन पेपर स्कोर करे। लेकिन आप देखो डे टू डे यूज के अंदर आते हैं, अगर मैं आपको यार दोनों बीच में दिखाऊं बहुत बड़ा वाला डिफरेंस आपको यहाँ पे नहीं पता चलेगा। डे टू डे यूजेस के अंदर दोनों ही स्मूथली अच्छे से वर्क करते हुए यहाँ पे मिलते हैं। खास करके जब मैंने POCO X6 Pro को नॉर्मली भी एकदम यूज करा है ना, तो उसके अंदर भी इसकी जो परफॉर्मेंस है लैग फ्री वाली मुझे यहाँ पे मिली है। हाइपर ओएस के साथ इतना तो कहूंगा एनिमेशन स्मूथ है, लैग फ्री एक्सपीरियंस आपको इसके अंदर मिलता है। इवन जो मेमोरी मैनेजमेंट है वो इसके साथ बहुत ही ज़्यादा मुझे अच्छा लगा है कि मेमोरी मैनेजमेंट MIUI से हाइपर ओएस के अंदर बहुत ही बेटर तरीके से इंप्रूव हुआ है, तो यूआई आपको काफ़ी स्मूदर मिल जाती है। तो उधर ये वर्किंग के मामले में डे टू डे यूज़ में कोई भी आपको इशू क्रिएट करता हुआ नहीं मिलेगा। एक इंटरेस्टिंग चीज़ आपको मैं बताता हूँ, पोको F5 के साथ दोनों ही मैंने सेम फाइल काइन मास्टर के अंदर रेंडर करके देखी। देखो पोको F5 भाई क्या तेजी से ये यहाँ पे यार फाइल को रेंडर करता है। तो इतना तो जरूर से मैं कह सकता हूँ कि हैवी यूजेस में अगर आप वीडियो एडिटिंग वगैरह करते हो, पोको F5 के वहां पे परफॉर्मेंस ज्यादा बेटर निकल के आती है as compare to Poco X6 Pro। ये चीज बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग लगी। लेकिन जब गेमिंग की बात आती है, bgmi के अंदर दोनों में ही मैंने गेमिंग करके देखी है, दोनों में 90 FPS gaming आपको अनलॉक मिल जाती है। लेकिन जब दोनों में मैंने गेमिंग करी यार, इतना तो मैं जरूर से देख चुका हूं गेमिंग करने के बाद कि पोको X6 Pro की गेमिंग मुझे फिलहाल बहुत ही बेटर लगी है, स्मूदर लगी है। इसके अंदर फ्रेम ड्रॉप बहुत ही कम देखने को मिले। जहां पे पोको F5 के अंदर मैंने देखा है फ्रेम ड्रॉप्स थोड़े से ज्यादा हो रहे हैं as compare to Poco X6 Pro। मतलब मेरा फेवरेट गेमिंग डिवाइस यहाँ पे है पोको X6 Pro, जहां पे पोको F5 की गेमिंग पहले थोड़ी बेटर थी, मुझे लग रहा था पहले थोड़ी स्मूदर है। दोनों में 90 FPS की बात कर रहा हूँ, जहां पे पोको F5 अब इतना अच्छी तरीके से परफॉर्म मुझे लग रहा है नहीं यहाँ पे कर रहा है। एक चीज और भी बताऊंगा, यहाँ पे दोनों में ही से कोई भी डिवाइस बहुत ज्यादा हीट नहीं होते हैं। काफी सारे लोगों ने देखा होगा, पूछ रहे थे कि पोको X6 Pro क्या ओवर हीट होता है क्या। अभी तक जितनी मैंने गेमिंग करी है जरूर से ये 38 तक यहाँ पे गया है टेम्परेचर। फिलहाल ठंडे के मौसम में 38 तक जा रहा है, थोड़ा थोड़ा वार्म जरूर से ये फील दे रहा है। अब इसकी एक्चुअल में heating की जो टेस्ट है वो तो यार गर्मी के ही मौसम में आके होगी कि यार क्या गर्मी के मौसम में ये बहुत ज़्यादा ओवर हीट देता है। नॉर्मल यूज़ के दौरान तो आपको कोई भी वार्मनेस वाली फील बिल्कुल नहीं आएगी, लेकिन यस जितनी मैंने इसके अंदर गेमिंग करी है एक दो घंटे लगातार, वहां पे ये 38 तक 39 तक यहाँ पे चला गया था, तो वो वार्म वाली फीलिंग इसके अंदर जरूर से आई थी। लेकिन अच्छी चीज़ ये है यार कि बिल्कुल भी इसने परफॉर्मेंस को अपनी ड्रॉप नहीं करा। तो जितनी भी मैंने गेमिंग करी है बिना परफॉर्मेंस ड्रॉप के, आ, अगर ये वार्म भी होता है उसके बावजूद भी यार बहुत ही अच्छी तरीके से चलता है। तो इतना तो अभी मैं क्लियर कट कह सकता हूँ कि गेमिंग के मामले में पोको X6 Pro ज़्यादा बेटर मिलेगा पोको F5 के कंपैरिजन में। लेकिन हाँ, एडिटिंग वगैरह में पोको F5 यहाँ पे यार अपने CPU के साथ GPU के साथ ज़्यादा बेटर निकल गया है। स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर I think यार रेंडरिंग वगैरह में ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म करता ही करता है डायमेंसिटी के चिपसेट के कंपैरिजन में अगर आप देखो। वैसे मैंने बताना भी भूल गया यार, पोको X6 Pro में तो MediaTek Dimensity 8300 Ultra मिलता है, जहां पे पोको F5 के अंदर हमारा स्नैपड्रैगन 7 प्लस जेन 2 वाला चिपसेट मिलेगा। इसके फोन के बाद किसी और में आया ही नहीं, लेकिन परफॉर्मेंस तगड़ी यहाँ पे ये रहती है। अब देखो हाइपर ओएस की जहां पे बात निकल के आती है, मैं फिलहाल कहूंगा MIUI के ऊपर जरूर से इंप्रूवमेंट है, लेकिन MIUI से बहुत अलग भी नहीं है। अच्छी चीज ये है एंड्रॉइड 14 के साथ आउट ऑफ द बॉक्स आपको यहाँ पे ये मिल जाता है।
अच्छा है, क्योंकि कंपनी ने प्रॉमिस कराया थ्री प्लस फोर ईयर का अपग्रेड। ये पोको F5 के ऊपर तो बहुत ही ज़्यादा बेटर है, 14 पे ऑलरेडी है तो 15, 16, 17 आपको इसके अंदर मिल जाएगा। सबसे पहले MIUI dialer इसके अंदर आता है, तो कॉल रिकॉर्डिंग चुपके से बहुत आराम से आप यहाँ पे कर पाओगे, तो वो चीज़ शॉर्टेड रहती है। हाइपर ओएस की बात करी जाए, सबसे पहले देखो लॉक स्क्रीन वगैरह का कस्टमाइजेशन का आपको उसके अंदर ऑप्शन मिल जाता है, अलग अलग कस्टमाइजेशन कर सकते हो, वो दिखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छा इफेक्ट भी वहाँ पे प्रोवाइड करता है। बाकी कंट्रोल सेंटर वगैरह देखोगे तो वो ठीक ठाक सा आपको वही नॉर्मल MIUI वाली याद दिलाएगा, वो मिल जाएगा। विजेट्स वगैरह में थोड़े बहुत चेंजेस है, थोड़े बहुत और आप कस्टमाइजेशन वगैरह कर सकते हो, उसमें थोड़े से चेंजेस मिलेंगे। बाकी जैसे यार MIUI अपनी थी, चाहे आप उसमें डुअल ऐप बनाओ, ऐप को लॉक करो, और भी काफ़ी सारे फंक्शन जो आप इसके अंदर MIUI में कर सकते हो, पिप मोड में चाहे फ्लोटिंग विंडो के अंदर, वो सब चीज़ आपको इसके अंदर अभी भी मिलती है और उधर अभी भी स्मूथली वर्क कर रही है। अभी तक कोई भी दिक्कत मुझे यार हाइपर ओएस के अंदर नहीं आई है, एनिमेशन स्मूथ लगा है, वर्किंग अच्छी है, मेमोरी मैनेजमेंट अच्छा है, तो ओवरऑल हाइपर ओएस के साथ भी यहाँ पे इन्होंने आउट ऑफ द बॉक्स निकाला है, उस मामले में मुझे लगा है बहुत ही सही कार्य यहाँ पे कर दिया। अच्छी चीज़ ये है कि पोको F5 को भी अब ऑफिशियली आपको हाइपर ओएस का अपडेट के साथ ये मिल जाती है, तो इधर भी यार अपडेट्स वगैरह आ रही है, तो इधर भी आप देख सकते हो कि हाँ फ्यूचर में अपडेट्स वगैरह तो आपको ज़रूर से अच्छे से प्रोवाइड होती हुई मिलेगी। तो इधर ये चीज़ भी मुझे बहुत ही सही लगी है। अब देखो बैटरी की जहाँ पे बात रही, इसके अंदर देखो 5000 थाउजेंड एम एच बैटरी मिलती है, 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग है, जिसमें अराउंड अराउंड 50 मिनट लगता है फुल चार्ज होने में। बैटरी बैकअप की जहाँ पे बात आती है, जितनी मैंने गेमिंग करी है या नॉर्मल यूज करा है, around around six to seven hour का आपको बैटरी बैकअप आराम से ये निकाल के दे देगा। अब देखो इसके अंदर आप स्क्रीन ऑन टाइम पूरी तरीके से देख नहीं सकते हो, क्योंकि यार MIUI ने वो ऑप्शन को ही हटा दिया है। तो यहाँ पे मैं अंदाजे से आपको बता रहा हूँ, जितना मैंने डेली यूज करा है उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। तो बैटरी वगैरह में भी आपको कोई जो समस्या है इसके अंदर नहीं आएगी, बैटरी बैकअप भी अच्छा आपको मिल जाएगा। बाकी देखो हाँ फाइव जी डिवाइस है ये, तो फाइव जी के इसके अंदर फोर्टीन बैंड मिलते हैं, फाइव जी कनेक्टिविटी भी एक नंबर आपको मिल जाएगी, बहुत ही अच्छे से आ रही है। फोर जी प्लस का भी आपको नेटवर्क इसके अंदर अच्छे से चलता हुआ मिलेगा। इवन एनएफसी का भी सपोर्ट आपको यहाँ पे मिल जाता है। बाकी आप इसके अंदर माइक्रो एसडी कार्ड नहीं लगा सकते, हाइब्रिड सिम का यहाँ पे सपोर्ट मिलता है। वैसे अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख ली, अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है तो वो लाइक वाला बटन जरूर से दबाना। अब अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, I don't think कि आपने किया होगा, तो कर लो, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस मैं आपके लिए लेके आता रहता हूँ, तो वो भी यार जरूर से दबा देना। बाकी आपको इसके अंदर देखो इन डिस्प्ले वाला फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है, तो वो भी पोको F5 के ऊपर आपको थोड़ा सा अपग्रेड मिलेगा, इन डिस्प्ले एकदम क्विकली अच्छे से वर्क करता हुआ मिलता है। बाकी I R blaster वगैरह भी हमारी सारी चीजें जो है इसके अंदर मिल जाती है। अब देखो पोको F5 से एक सिमिलर चीज आपको और भी इसके अंदर मिलेगी, वो है display. देखो 6.67 इंच की बड़ी सी आपको 120 हर्ट्ज वाली display है, जिसको पोको फ्लो AMOLED Display यहाँ पे बोलता है। 120 हर्ट्ज की है। display क्वालिटी वाइज आपको कोई भी निराशा नहीं होगी, पोको वगैरह या रेडमी वगैरह की display हमेशा से बेस्ट रही है, इसके अंदर भी आपको बेस्ट display मिलेगी। एच डी आर कंटेंट यूट्यूब के अंदर स्ट्रीम कर सकते हो, डॉल्बी विजन का भी सपोर्ट आपको मिलता है। कलर्स वगैरह देखो बहुत ही सटल इसके अंदर निकल के आते हैं, ना ही बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्ट्रास्टी है या सैचुरेटेड है, दिखने में बहुत ही अच्छे रहते हैं, ट्यून्ड बहुत अच्छे इसके अंदर कलर्स वगैरह मिल जाएंगे। तो अगर आप पिक्चर क्वालिटी या गेमिंग के अलावा अगर आप कंजप्शन करते हो मीडिया का ज़्यादा, मूवीज़ वगैरह देखने में ज़्यादा पसंद करते हो, तो वो चीज़ इसके अंदर बहुत ही बेहतरीन तरीके से कर सकते हो। इवन बेजल्स देखो भाई इतने पतले यहाँ पे मिलते हैं, चाहे नीचे हो ऊपर हो साइड में देखोगे तो बहुत ही पतले हैं और बहुत ही अच्छी display क्वालिटी के साथ आते हैं। इवन इसके अंदर देखो गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन आपको मिलती है, तो प्रोटेक्शन के मामले में भी अच्छा कार्य करा हुआ है। काफी सारे लोग कंफ्यूज है कि गोरिल्ला ग्लास विक्टस है कि 5 है। विक्टस छोटे भाई में यानी पोको X6 में है, पोको X6 Pro में आपको गोरिल्ला ग्लास 5 मिलती है। तो ऐसा क्यों करा, बड़े भाई में कम दिया है, छोटे भाई में ज़्यादा दिया है, ये पता नहीं, लेकिन इसके अंदर गोरिल्ला ग्लास 5 मिलेगी जो कि फिलहाल तो सही से आपको चलती हुई मिलती है। और बाकी आपको यार 1800 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिल जाएगी, तो आउटडोर विजिबिलिटी में भी आपको कोई दिक्कत नहीं आती, डायरेक्ट सनलाइट के अंदर भी अच्छे से यार ये विजिबल हो जाता है। फिलहाल अगर इन दी एंड बात करी जाए देखो कैमरास की, 64 मेगापिक्सल का मेन OIS के साथ कैमरा सेंसर मिलेगा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। सिमिलरली सेटअप पोको के अंदर भी मिलता था। अब देखो दोनों के कंपैरिजन के लिए मैं आपको यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग दिखा देता हूँ। दोनों में 4K आप 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो।
ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे आप देख सकते हो वीडियो सैंपल। अच्छा, मैं का-, काफी सारी फोन की एक साथ वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ ना, तो मैं ऊपर बता दूंगा कौन सा फोन किस रेजोल्यूशन में रिकॉर्ड कर रहा है, कितने एफपीएस में कर रहा है। एक फोन है जो 30 एफपीएस तक है, बाकी सारे 60 एफपीएस तक है। तो जरूर से एक बार मुझे बताओ कि बैक में एक्सपोजर लेवल कौन अच्छे से मेंटेन कर रहा है। अब देखो हमारे सूरज ज़्यादा जल्दी यहाँ पे आजकल डूब जाते हैं क्योंकि ठंड बहुत हो रही है भाई, बहुत तगड़ी हो रही है। आपके यहाँ कैसी हो रही है एक बार कमेंट करके मुझे जरूर से बता देना। लेकिन यहाँ पे देख के मुझे बताओ, थोड़ा लो लाइट वाली भी कंडीशन है, हल्की सी धूप भी आ रही है, तो कौन अच्छे से यहाँ पे कैप्चर कर रहा है, किसमें डिटेल्स ज्यादा बेटर आ रही है, इवन ऑडियो क्वालिटी किसकी बेटर आ रही है। अब हमारे कैमरामैन ना थोड़े से घायल हैं, इसलिए ज्यादा EIS तो मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगा, लेकिन एक बार थोड़ी सी कोशिश करता हूँ कि उछल कूद के आपको पता चले कि EIS भी किसमें बेटर यहाँ पे। ऑलराइट, बस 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 बस, तो जोर से बस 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 बस। आ जाओ, आ जाओ। ऑलराइट गाइस, तो जरूर से यार कमेंट करके बताना किसमें वीडियो रिकॉर्डिंग किसमें ज़्यादा बेटर लग रही है, ऑडियो किसमें ज़्यादा बेटर लग रही है, फटाफट एक बार कमेंट करके बताओ।
तो जरूर से यार मुझे देख के बताओ आपको पोको F5 की ज़्यादा बेटर वीडियो लगी या पोको X6 Pro की वीडियो आपको ज़्यादा बेटर लगी। अब देखो फ्रंट सेल्फी कैमरा में भी आते हैं तो यहाँ पर भी दोनों 1080p 60 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं।
ऑलराइट गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो वीडियो कैमरा सैंपल। अ, जरूर से मुझे बताना यार किसकी वीडियो रिकॉर्डिंग यहाँ पे आपको ज़्यादा बेटर मिल रही है। अच्छी चीज़ ये है यार, चाहे पोको हो ना, 1080p 60 FPS तक करता है, तो ये थोड़ा सा यार अ, थोड़ा लिमिटेशन है जो कि इतना अच्छा नहीं है। बाकी आप मुझे ज़रूर से बताओ कि स्किन टोन को जो कौन बेटर मैनेज कर रहा है और ऑडियो क्वालिटी किसकी बेटर आ रही है। इवन बैकग्राउंड में देखो कौन अच्छे से यहाँ पे मैनेज करके दिखा रहा है, अ, किसकी ट्यूनिंग ज़्यादा बेटर है, किसमें कलर ज़्यादा बेटर आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। एक बार आपको थोड़ा सा दौड़ के भी मैं दिखाता हूँ तो EIS किसका बेटर है ये भी मुझे यार ज़रूर से, अ, कमेंट सेक्शन में, अ, बताना। थोड़ा सा लो लाइट वाली कंडीशन में आता हूँ मैं आपके लिए, तो यहाँ पे आप ऑडियो क्वालिटी के साथ साथ और वीडियो भी बताओ मेरे को किसमें लो लाइट में कौन ज़्यादा बेटर यहाँ पे कर रहा है।
और यहाँ पे भी मुझे देख के ज़रूर से बताना कि आपको किस तरीके की यहाँ पे वीडियो क्वालिटी लगी फ्रंट सेल्फी कैमरा की। अब देखो नॉर्मल 8 मेगापिक्सल की बात करी जाए तो आप पोको X6 Pro के अंदर 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड जो है अच्छी खासी इमेजेस वगैरह क्लिक कर देता है। इवन मैंने देखा है लो लाइट के अंदर भी परफॉर्मेंस की बहुत ही अच्छी निकल के आती है। पोको F5 से तो बहुत ही बेटर यहाँ पे मिल जाएगा। अब देखो मेन कैमरा की बात करी जाए तो पोको F5 के ऊपर बहुत ही अच्छा इंप्रूवमेंट जरूर से इसमें मिलता है। अगर आपको कुछ सैंपल्स वगैरह दिखाऊं तो यहाँ पे क्लियर कट आप देख पाओगे, जो डायनेमिक रेंज है, जो डिटेल्स है पोको X6 Pro के अंदर बहुत ही अच्छी तरीके से आती है। यहाँ पे अगर आप स्किन ट्यून देखोगे वो मुझे लगता है थोड़ी सी कॉन्ट्रास्टियर साइड थोड़ी ज्यादा हो जाती है।
अगर उसको भी थोड़ा ट्यून डाउन यहाँ पे पोको करे ना तो बहुत ही बेटर कैमरास के मामले में मेरे हिसाब से हो सकता है। लेकिन F5 के ऊपर तो बहुत ही तगड़ी इंप्रूवमेंट है, लेकिन जो कंपटीशन है उससे बेटर कैमरा अभी फिलहाल नहीं निकल के आया है। मैंने Vivo T2 Pro के साथ या Moto Edge 40 Neo के साथ भी कंपेयर करा हुआ है, उसके फुल वीडियो भी आप देख सकते हो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो मुझे बस कैमरा में जो स्किन ट्यूनिंग है I think उसको और थोड़ा बेटर करे, वरना अगर आप लैंडस्केप वगैरह के शॉट्स वगैरह जो क्लिक करते हो उसमें कोई समस्या नहीं है, बस स्किन ट्यूनिंग थोड़ी और ब्यूटीफाई हल्का सा टच देना जो दिखने में बहुत बेटर लगती है। बाकी देखो फ्रंट सेल्फी कैमरा की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे अगर आप देखोगे नॉर्मल कंडीशन में यार फोटोज वगैरह अच्छी निकल के आती है, बैकग्राउंड में अच्छे से एचडीआर को यानी डायनेमिक रेंज को भी अच्छे से मैनेज कर लेता है। पोर्ट्रेट मोड का एज रिजेक्शन देखो सो सो टाइप का आपको मिल जाएगा, लेकिन लो लाइट के अंदर आती हो थोड़ी सी डिटेल की कमी जरूर से आपको लगेगी कि डिटेल और बेटर यहाँ पे करी जा सकती है, जहाँ पे थोड़ी सी ब्लिमिश टाइप की फोटोज वगैरह निकल के आती है। लेकिन अगर आपकी लाइटिंग कंडीशन अच्छी है, कलर्स को अच्छे से कैप्चर करता है, बहुत ज्यादा ओवर सैचुरेट नहीं करता है, बैक कैमरा से ज्यादा बेटर है। और फ्रंट में अगर आप देखोगे यहाँ पे जो स्किन ट्यून वगैरह है उसको यहाँ पे ये ईजिली मैनेज कर लेता है। तो बैक कैमरा में हल्का सा मुझे लगता है थोड़ा और इंप्रूवमेंट की जरूरत है। बाकी यार फ्रंट सेल्फी कैमरा तो और अल्ट्रा वाइड कैमरा तो बहुत ही अच्छे से यहाँ पे इंप्रूवमेंट के साथ आपको मिल जाता है। ओवरऑल देखो अगर बात करी जाए तो पोको F5 के ऊपर बहुत ही अच्छे अच्छे इंप्रूवमेंट आपको इसके अंदर जरूर से मिलते हैं। लेकिन अगर आप पूछो परफॉर्मेंस के लिए ही आपको फोन लेना है तो मैं अभी भी पोको F5 आपको ईजिली रिकमेंड कर सकता हूँ। अगर सस्ते प्राइस में आ रहा है, लाइक अगर 20-22 में आपको मिल रहा है तो पोको F5 कहीं से कहीं तक बुरी चॉइस नहीं है। पोको F5 का बस कैमरा थोड़ा सा डाउन साइड पॉइंट था, जहाँ पे यार पोको X6 Pro के अंदर उसको और भी ज़्यादा इंप्रूव करके यहाँ पे ये लेके आए हैं, लेकिन अभी भी थोड़ी सी इंप्रूवमेंट की यार मैं कहूँगा ज़रूरत इसको है। अगर वो और भी करते हैं ना कैमरास के मामले में तो और भी एक पूरा तरीके से बैलेंस स्मार्टफोन मैं कहूँगा यहाँ पे हो सकता है। बाकी I hope आपके सारे डाउट्स इस वीडियो के अंदर क्लियर हो गए होंगे। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन रह गया है कमेंट सेक्शन में जरूर से पूछ सकते हो। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर किए बिना देखो कहीं भी मत जाना।